Hello friends, welcome back to my channel kids space. Friends, इस वीडियो में हम UKG का सिलेबस देखेंगे 2023 और 2024 का। तो फ्रेंड्स, पहले हम हिंदी का सिलेबस देखते हैं। हिंदी के सिलेबस में पहला आपका है स्वर वर्ण। स्वर वर्ण अ से अह तक बच्चों को सिखाया जाता है। फिर आपको सिखाया जाता है दूसरा व्यंजन वर्ण, क से ज्ञ तक व्यंजन वर्ण सिखाया जाता है, जो लिखना और पढ़ना दोनों सिखाया जाता है। जैसे क से कबूतर, ख से खरगोश, इसी तरह से सिखाया जाता है। फिर आपका तीसरा है दो अक्षर वाले शब्द। दो अक्षर वाले शब्द जोड़ के लिखना सिखाया जाता है और पढ़ना सिखाया जाता है। जैसे ज प्लस ल जल, ऐसे ही न प्लस न नल, इस तरह से दो अक्षर वाले शब्द बच्चों को सिखाए जाते हैं। फोर्थ है आपका तीन अक्षर वाले शब्द। इसी तरह से तीन अक्षर वाले शब्द सिखाए जाते हैं। जब बच्चा दो अक्षर वाला शब्द सीख लेता है तो फिर उसको तीन अक्षर वाले शब्द सिखाए जाते हैं। जैसे क प्लस म प्लस ल कमल, ऐसे ही न प्लस म प्लस क नमक। इस तरह से तीन अक्षर वाले शब्द जोड़ जोड़ के पढ़ना और लिखना सिखाया जाता है। पांचवा क्वेश्चन है चार अक्षर वाले शब्द। फिर बच्चों को जब तीन अक्षर वाला शब्द आ जाता है फिर बच्चों को चार अक्षर वाले शब्द सिखाए जाते हैं। श प्लस र प्लस ब प्लस त शरबत। फिर जोड़ के बच्चों को पढ़ना सिखाया जाता है शरबत। वाक्य पढ़ कर लिखें। बच्चों को कुछ वाक्य दिए जाते हैं, उसे पढ़ के लिखने के लिए बोला जाता है। जैसे टब मत भर, कनक कलम पकड़। इस तरह से एक अक्षर, दो अक्षर वाले, तीन अक्षर वाले, फिर चार अक्षर वाले शब्द को, वाक्य को बना के छोटा छोटा बच्चों को दिया जाता है और बोला जाता है इसे लिखना और पढ़ना है, मतलब दोनों सिखाया जाता है। तो ये हिंदी का सिलेबस है आपका। फिर हम इंग्लिश का देखेंगे, मैथ का और ईवीएस का देखेंगे। फिर इंग्लिश का सिलेबस है आपका। इंग्लिश का है, इस इंग्लिश में आता है आपका लेटर ए टू जेड, मतलब स्मॉल और कैपिटल दोनों एक साथ लिखने के लिए सिखाया जाता है। जैसे ए बी सी डी ऐसे जेड तक स्मॉल और कैपिटल दोनों लेटर एक साथ ज्वाइन करके लिखना सिखाया जाता है। सेकंड है वॉवेल एंड कॉन्सोनेंट। वॉवेल और कॉन्सोनेंट बताया जाता है कि वॉवेल कितने होते हैं और कॉन्सोनेंट कितने होते हैं। वॉवेल जैसे ए ई आई ओ यू ये वॉवेल होते हैं, बाकी जो बच्चे होते हैं वो कॉन्सोनेंट होते हैं। तो ये वॉवेल और कॉन्सोनेंट बच्चों को सिखाया जाता है। वॉवेल सर्च, इसमें से आपको वॉवेल सर्च करना है, जो भी वॉवेल है उसके नीचे अंडरलाइन करना होता है। जैसे एच ए डी, तो एच ए क्या है, वॉवेल है। जैसे यहाँ बच्चों को दे दिया जाएगा ए ई आई ओ यू, तो ये वावेल होते हैं। अब बच्चा इसमें से पहले पढ़ेगा इसको, फिर यहाँ देखेगा कहाँ वावेल है, उसको अंडरलाइन करना होता है। इस तरह के बच्चों को सिखाए जाते हैं। यूज़ ऑफ ए और एन, और you use बताया जाता है किसका, ए एन का यूज बताया जाता है बच्चों का। जैसे एग, वावेल, जहाँ भी वावेल फर्स्ट नंबर पे आता है उसमें हम एन का यूज करते हैं। जैसे एग, एग के आगे हम एन का यूज करेंगे। और यहाँ H A I R hair, तो हेयर फर्स्ट नंबर पे एच जो है कॉन्सोनेंट है, तो यहाँ हम ए का यूज करेंगे। तो बच्चों को ए और एन का यूज बताया जाता है कि कभी भी वावेल्स जब फर्स्ट नंबर पे किसी भी लेटर को स्टार्ट करने से पहले, किसी भी जैसे वर्ड को स्टार्ट करने से पहले अगर पहला लेटर वावेल होता है तो हम एन का यूज़ करते हैं, और अगर पहला लेटर कॉन्सोनेंट होता है तो हम ए का यूज़ करते हैं। इस तरह से बच्चों को ए और एन का यूज़ सिखाया जाता है। Then सिखाया जाता है use of he and she. अब ही का और सी का यूज़ सिखाया जाता है बच्चों को, ही किसके साथ यूज़ करते हैं और सी का किसके साथ यूज़ करते हैं। जैसे मेल पर्सन होता है, father, boy, brother, uncle, grandfather, इस तरह के जो पर्सन होते हैं उनके साथ हम ही का यूज़ करते हैं। और mother, girl, sister, aunt, grandmother, इन सब के साथ हम सी का यूज़ करते हैं। तो ही और सी का यूज़ भी बच्चों को सिखाया जाता है एल के जी नर्सरी में, सॉरी। हाँ, फिफ्थ क्वेश्चन है आपका यूज़ his हर। इसमें his हर का भी यूज़ सिखाया जाता है। जैसे this is Reena, this is her bag, मतलब हर बैग, क्योंकि ये लड़की है, रीना है, लड़की है, तो इसलिए इसके साथ हम हर का यूज करेंगे। Raju like to read, this is his book, his book, ठीक है। तो इस तरह से जैसे कि इसमें ये सिखाया जा रहा है कि रीना जो है लड़की है, तो इसलिए हम इसके साथ हर का यूज करेंगे लड़कियों के साथ, और लड़कों के साथ या मेल पर्सन के साथ, अ, हम हिज का यूज करते हैं। सिक्स आता है A E I O U, family words. इसमें फैमिली वर्ड्स इस तरह से बनाने होते हैं, जैसे pad, leg, mat, hat, mug, इस तरह से फैमिली वर्ड्स बनाने होते हैं। फिर आता है आपको सिखाया जाता है सिंगुलर एंड प्लूरल। सिंगुलर और प्लूरल बताया जाता है। जैसे एक जहाँ जैसे एक एप्पल है तो इसको हम एप्पल बोलेंगे, और जब दो एप्पल हो गए तो एप्पल्स बोलते हैं। तो इस तरह से सिंगुलर और प्लूरल का भी सिखाया जाता है इसमें। Use of is am, इसका यूज कहाँ होता है और एम का यूज कहाँ होता है, इसका भी हमें यूज UKG में सिखाया जाता है। जैसे ही, सी के साथ इसका और आई के साथ एम का यूज होता है, तो ये भी सिखाया जाता है UKG में।
Use of this that, this those, this that का यूज और दिस और दोज का यूज भी सिखाया जाता है UKG में। जैसे ये है एक कप, तो यहाँ आप किसका यूज करेंगे, इस, जैसे ये कप जो है आपके पास है, इज अ कप, तो इसमें हम यूज करेंगे दिस इज अ कप, यह एक कप है, ठीक है। अब यहाँ ये कप जैसे दूर है, आप, आपसे बहुत दूर है, तो इसको हम करेंगे दैट इज अ कप, वह कप है, ठीक है। अब इसमें, इसमें दीज और दोज का यूज कहाँ करते हैं, तो यहाँ दीज आर कप, ठीक है, ये पास के लिए दिस का यूज करेंगे और दूर के लिए दोज का यूज करते हैं, T H O S E, those are cups. तो इसी तरह से दिस दोज का और दिस दैट का यूज बच्चों को सिखाया जाता है। टेंथ है आपका four letter words. Four letter words सिखाए जाते हैं इसमें से पुल, रोड, पिल, पेयर, ठीक है। इसमें वॉवेल और कॉन्सोनेंट को ऐड करके फोर लेटर वाले वर्ड्स सिखाए जाते हैं बच्चों को। राइमिंग वर्ड्स भी सिखाए जाते हैं, जैसे बैट, हैट, मैट, इसी तरह से पेन के साथ हैन, डेन, इस तरह से वर्ड्स, राइमिंग वर्ड्स बोलते हैं इसको। इस तरह से वर्ड्स सिखाए जाते हैं बच्चों को। फिर अपोजिट वर्ड्स सिखाया जाता है बच्चों को, डे, नाइट, ओल्ड, न्यू, इस तरह से अपोजिट वर्ड सिखाए जाते हैं। पोजीशन भी सिखाया जाता है, इन, ऑन, अंडर और नियर का पोजीशन कैसे होता है इसको सिखाया जाता है। रीड एंड राइट, सेंटेंस को रीड करना और राइट करना भी सिखाया जाता है इसमें। पिक्चर कंप्रिहेंशन भी सिखाया जाता है, जैसे कुछ पिक्चर दिखा दिया जाएगा आपको, पिक्चर कुछ यहाँ बना के दे दिया जाएगा और ब-, बच्चे से बोला जाएगा इसमें कितने क्या है, जैसे कुछ क्वेश्चन दे दिया जाएगा, उस क्वेश्चन में पूछा जाएगा how many dolls on this picture, मतलब इस पिक्चर में कितने डॉल्स हैं। तो इस तरह से बच्चों को पिक्चर को देख के और यहाँ आंसर देना होता है क्वेश्चन का, पिक्चर कंप्रिहेंशन इसको बोलते हैं। नेक्स्ट आता है आपका मैथ का सिलेबस। मैथ का सिलेबस कैसा होता है UKG में? पहला आता है question number counting one to hundred, oral and written दोनों सिखाया जाता है। नंबर काउंटिंग वन से हंड्रेड तक। नंबर नेम सिखाया जाता है वन से हंड्रेड तक, oral and written. Backward counting सिखाया जाता है fifty to one, oral and written दोनों सिखाया जाता है। आफ्टर नंबर जैसे वन टू हंड्रेड तक after number, before number, between number भी सिखाया जाता है। सर्कल द स्मॉलेस्ट नंबर, अब इसमें स्मॉलेस्ट नंबर को सर्कल करने के लिए सिखाया जाता है। जैसे इसका स्मॉलेस्ट नंबर होगा, इसमें स्मॉलेस्ट सबसे नंबर कौन सा है तो नाइन। जैसे इसमें आफ्टर आपको पूछा जाएगा तो आफ्टर क्या होता है, यहाँ सेवेंटीन आफ्टर एटीन होता है। अब यहाँ बिफोर पूछा जा रहा है तो सिक्सटीन बिफोर फिफ्टीन।
अब यहाँ बिटवीन पूछा जा रहा है thirty five, thirty six, thirty seven, ठीक है। इस तरह से बच्चों को सिखाया जाता है। यहाँ फिर सर्कल द स्मॉलेस्ट नंबर सिखाया जाएगा। फिर सर्कल द बिगेस्ट नंबर, इसमें बिगेस्ट नंबर सबसे कौन सा है, इन चार नंबर्स दिए गए हैं, ट्वेंटी, फिफ्टी फाइव, एटीन और सिक्स। तो इसमें सबसे बिगेस्ट है फिफ्टी फाइव, तो इसको सर्कल करने के लिए बच्चों को सिखाया जाएगा। टेन एंड वंस के बारे में भी सिखाया जाता है, जैसे कौन से पोजीशन पे कौन सा नंबर होगा। तो ये होता है वंस की जगह पे होगा नाइन और टेंस की जगह पे होता है एट। इस तरह से भी सिखाए जाते हैं। फिर ऐसे भी सिखाया जाता है seven tens and two ones, मतलब वंस की जगह पे आपका टू है तो टू यहाँ फिल कर देंगे और टेंस की जगह पे सेवन है तो सेवन यहाँ फिल कर देंगे। तो इस तरह से भी सिखाया जाता है बच्चों को। असेंडिंग ऑर्डर सिखाया जाता है, डिसेंडिंग ऑर्डर सिखाया जाता है, स्किप काउंटिंग भी सिखाया जाता है इसमें। अब वैसे टू, थ्री और फाइव का स्किप काउंटिंग बस सिखाया जाता है। जैसे में टू लेटर का डिफरेंस है, two after four, six, eight, ten, twelve, तो यहाँ हो जाएगा आपका फोर्टीन, फिर सिक्सटीन, फिर एटीन। तो इस तरह के भी स्किप काउंटिंग सिखाए जाते हैं। यूज द साइन, साइन का भी यूज सिखाया जाता है। तो साइन का यूज सिखाने के लिए किसी चीज़ का एग्जाम्पल लेके हम बच्चों को सिखाते हैं। जैसे इसमें साइन का यूज करने के लिए कि बड़ा किधर है तो इधर बड़ा है, ये बराबर का चिन्ह होता है, इधर बड़ा है तो इधर माउथ कर देंगे इसका, इस तरह से साइन का यूज सिखाया जाता है। फिर एडिशन सिखाया जाता है इमेज के साथ, बच्चों को एडिशन इमेज के साथ सिखाया जाता है वन से टेन तक। बच्चों को इमेज बना के दे दिया जाएगा और बोला जाएगा इसको काउंट करने के लिए। तो जैसे बच्चा इसको काउंट करेगा one two three four five, तो फाइव यहाँ फिल हो जाएगा। इस तरह से इमेज के साथ बच्चों को काउंट एडिशन सिखाया जाता है। देन सब्ट्रैक्शन भी सिखाया जाता है बच्चों को। सब्ट्रैक्शन में भी इमेज के साथ सिखाया जाता है, जैसे थ्री माइनस वन, तो थ्री माइनस वन के लिए आपको one two three, three numbers दिए गए हैं, इसमें से वन को कट कर देना है तो आपका बच गया टू, तो यहाँ हो जाएगा आपका टू। इस तरह से बच्चों को इमेज के साथ सब्ट्रैक्शन और एडिशन सिखाया। फिर शेप्स के बारे में सिखाए जाते हैं, जैसे ट्रायंगल, सर्कल, <coughs> रेक्टेंगल, स्क्वायर, इस तरह से शेप के बारे में, ओवल, हाफ सर्कल, इस तरह से शेप के बारे में सिखाए जाते हैं। और कंसेप्ट के बारे में भी सिखाया जाता है, जैसे same, different, heavy, light, left, right, more, less, इस तरह से कंसेप्ट सिखाए जाते हैं। लास्ट आपका है चैप्टर, हाँ सॉरी लास्ट सब्जेक्ट है आपका E V S. E V S में क्या सिखाया जाता है बच्चों को? माई सेल्फ के बारे में सिखाया जाता है, जैसे self introduction, my body, sense organs, my family, my house के बारे में सिखाया जाता है, माई स्कूल। हाँ, सेकंड क्वेश्चन है एनिमल्स के बारे में सिखाया जाता है, wild animals, pet animals, water animals, domestic animals, इन सब एनिमल्स के बारे में बच्चों को सिखाया जाता है। थर्ड क्वेश्चन है एनिमल्स होम, जैसे डॉग का होम है केनल, इस तरह से एनिमल्स के होम के बारे में सिखाए जाते हैं। यंग वन ऑफ एनिमल्स, जैसे काउ बेबी, कॉल्फ, इसी तरह से यंग वन ऑफ एनिमल्स के बारे में सिखाया जाते हैं। Living and non living things के बारे में सिखाया जाता है। लिविंग थिंग्स क्या होता है, जैसे ह्यूमन, ट्री, ये लिविंग थिंग्स होते हैं। नॉन लिविंग थिंग्स में आपका होता है चेयर, टेबल, इस तरह से जो होते हैं वो नॉन लिविंग थिंग्स होते हैं। इसको सिखाया जाता है। सिक्स क्वेश्चन है इंपॉर्टेंस ऑफ प्लांट्स। प्लांट्स के इंपॉर्टेंस क्या क्या है, हमें प्लांट से क्या क्या मिलते हैं, उसके बारे में बच्चों को सिखाया जाता है। सेवन क्वेश्चन है good habits and bad habits. Good habit और बैड हैबिट्स के बारे में सिखाया जाता है ईवीएस में। ट्रांसपोर्ट नेम्स के बारे में सिखाया जाता है, एयर, वाटर और लैंड ट्रांसपोर्ट नेम के बारे में सिखाया जाता है। फिर सीज़न पढ़ाया जाता है बच्चों को, जो सीज़न आता है उस हिसाब से सीज़न के बारे में पढ़ाया जाता है। कौन से सीज़न में हम कौन से ड्रेस पहनते हैं, किस तरह के फूड हमें खाना चाहिए, कौन से सीज़न में किस तरह के ड्रेस पहनने चाहिए, इन सब चीज़ों के बारे में सीज़न में हमें पढ़ाया जाता है। फेस्टिवल में जैसे जो फेस्टिवल आता रहता है उस फेस्टिवल के बारे में बच्चों को इंट्रोड्यूस कराया जाता है कि कौन से फेस्टिवल किस तरह क्यों मनाया जाता है, ये किस राज्य का फेस्टिवल है, ठीक है। नेम ऑफ मंथ, मंथ के नेम इंग्लिश स्पेलिंग के साथ पढ़ाया जाता है, बच्चों को सिखाया जाता है। डेज ऑफ वीक भी सिखाया जाता है बच्चों को, स्पेलिंग जैसे S U N D A Y, M O N D Y, इस तरह से स्पेलिंग के साथ बच्चों को लिखना पढ़ना डेज ऑफ द वीक सिखाया जाता है। तो ये रहा आपका ईवीएस का syllabus and Hindi English math का सिलेबस रहा ukg का। तो फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे कि आपको अगले नोटिफिकेशन का आराम से मिल सके।